हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel soam academy में। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 28 सितंबर में जो आपका RRB ग्रुप डी के लिए एग्जाम हुआ है, उसमें किस तरीके के क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग में आपसे पूछे गए हैं, वो सभी क्वेश्चन हम लेकर आए हैं। और दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो है आपका इस प्रकार से है, तीन संख्याओं का योग 51 है तो बीच वाली संख्या ज्ञात कीजिए यदि संख्याएं आपकी क्रमागत हों, यानी सीक्वेंस से अगर संख्याएं हों तो बीच वाली संख्याएं आपको बतानी है कौन सी होगी, और तीन संख्याएं हैं। तो दोस्तों अगर संख्याएं तीन हैं तो आपको तीनों का योग दिया हुआ है 51, तो तीन से अगर 51 को डिवाइड करते हैं तो आपको मिलती है 17। तो दोस्तों 17 क्या होगी आपकी बीच वाली संख्या ही होगी, और इसके बाद वाली संख्या क्या होगी 18 होगी, और इससे पहले वाली क्या होगी आपकी 16 होगी। तो बीच वाली पूछी गई है तो बीच वाली होगी आपकी 17। दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन टाइम और वक्त से पूछा गया है आपका। तो इसमें पूछा गया है ए और बी, ए और बी दो लोग मिलकर किसी कार्य को 45 दिन में करते हैं और बी अकेला उसी कार्य को 81 यानी कि इक्यासी दिन में करता है। तो बताइए ए अकेला उसे कितने दिन में करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखते हैं ए और बी मिलकर करते हैं इसे 45 दिन में और बी अकेला करता है 81 दिन। तो अगर इनका फ्रिक्वेंसी मेथड से लेते हैं तो इनका जो दोनों का एलसीएम है वो 405 आएगा, और 405 को अगर हम 45 से डिवाइड करते हैं तो आपका 9 प्राप्त होगा, और इक्यासी से डिवाइड करते हैं तो 5 प्राप्त होगा। दोस्तों तो इससे हमें पता चल जाता है ए का कार्य जो है एक दिन का वो 4 होता है और हमें करने हैं 405 कार्य। तो ए को करने होते हैं 405 कार्य अकेले को, तो कितने दिन में करेगा 405 को ए से डिवाइड करते हैं तो 101 सही एक बटा पाँच दिन या एक सौ एक पॉइंट बीस दिन ये होगा आपका। तो ए का जो कार्य होगा वो होगा आपका 101 सही एक बटा पाँच दिन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है अनुपात से आया है, अनुपात और समानुपात से। तो इसमें पूछा गया है बारह इक्कीस आठ का चतुर्थ अनुपाती क्या होगा, यानी कि तीन अनुपात इसमें दिए गए हैं और चौथा अनुपात आपसे पूछा गया है। तो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले वाली संख्या को दूसरी संख्या से डिवाइड करते हैं और इक्वल करके दो तीसरी संख्या को चौथी संख्या से डिवाइड करते हैं, जैसा कि आपको दिखाया गया है। तो यहाँ आपको चौथी संख्या बतानी है यानी कि चतुर्थ अनुपाती। तो यहाँ पर आप देखते हो इक्कीस मल्टीप्लाई आठ अपॉन ट्वेल्व, तो आपका जो चौथी संख्या प्राप्त होगी वो होगी आपकी फोर्टीन। तो आपका जो है चतुर्थ अनुपाती क्या होगा फोर्टीन।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो औसत से आया हुआ है। दोस्तों हर टॉपिक से एक एक क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन इस तरीके से आ रहे हैं और सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन है वो पाई चार्ट के आ रहे हैं, लगभग चार क्वेश्चन आ रहे हैं प्रत्येक पेपर में। तो दोस्तों पाई चार्ट से आ रहे हैं या ग्राफ से आ रहे हैं, वो सभी एक ही टॉपिक के माने जाते हैं, तो उसे आप पक्का कर लें। और मेंसुरेशन से भी काफ़ी सवाल आ रहे हैं, एक दो सवाल अलजेब्रा का भी आ रहा है। तो देखते हैं चौथा क्वेश्चन, पहली पचास सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों पहली पचास सम संख्याओं का औसत आप जानते ही होंगे, काफ़ी सिंपल सवाल है। तो इसमें हमें क्या करना होता है, सबसे पहली संख्या, सबसे पहली सम संख्या क्या होती है आपकी दो, और सबसे पचासवीं यानी कि सबसे लास्ट वाली, अगर पचास संख्या का पूछा है तो सबसे लास्ट वाली क्या होगी, पचासवीं संख्या आपकी सौ। दोनों को जोड़कर दो से डिवाइड करते हैं तो हमें सही औसत मिल जाता है। यहाँ पर देखते हैं दोनों का योग कितना होगा, एक सौ दो होगा, और उसे दो से डिवाइड करने के बाद आपको मिलेगा फिफ्टी वन। तो आपका सही आंसर क्या होगा, फिफ्टी वन। तो दोस्तों चलिए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है अब हम बता रहे हैं आपको रीजनिंग के क्वेश्चन, मैथ के क्वेश्चन अभी हमें फर्स्ट शिफ्ट के केवल यही मिले हैं, बाकी जो प्राप्त होंगे वो हम शाम की वीडियो में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो दोस्तों देखते हैं पहला क्वेश्चन रीजनिंग का जो इस प्रकार से आया है, आठ, चौंसठ, एक सौ चौबीस और दो सौ सोलह में गलत पद छाटिए। तो दोस्तों इनका जो लॉजिक है करने का वो है, दो का क्यूब होता है आपका आठ और चार का क्यूब होता है आपका चौंसठ और पाँच का क्यूब होता है आपका एक सौ पच्चीस और छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह। कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है तीन जो हैं संख्याएं ऐसी हैं जो किसी न किसी का क्यूब है, लेकिन एक सौ चौबीस आपकी ऐसी संख्या है जो किसी का भी क्यूब नहीं है, तो गलत पद होगा आपका एक सौ चौबीस। तो दोस्तों एक सौ चौबीस होगा आपका गलत पद। देखते हैं अगला क्वेश्चन जो when are एक से आया हुआ है। एक क्वेश्चन लगातार आ रहा है when are एक का, तो देखते हैं किस प्रकार से है। चिड़ियाघर, शेर और बत्तख का सही वेन आरेख बताइए। देखिए चिड़ियाघर, चिड़ियाघर में शेर भी होते हैं और बत्तख भी होते हैं, और यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है इसमें दिखाया गया है तीनों को अलग अलग, तो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत है। और अगर हम दूसरा ऑप्शन देखते हैं तो इनमें क्या किया गया है, हो भी सकता है नहीं भी, तो ये भी आपका गलत है। तो तीसरा जो ऑप्शन है उसमें देखते हैं सबसे बड़ा जो है गोला वो चिड़ियाघर का है, और चिड़ियाघर के अंदर क्या है, शेर भी है और बत्तख भी है। तो दोस्तों शेर और बत्तख दोनों अलग अलग हैं, अगर दोनों को एक साथ मिला दिया जाए तो शेर क्या करेगा, बत्तख को खा जाएगा, इसलिए दोनों को अलग अलग किया गया है, लेकिन है दोनों चिड़ियाघर के अंदर। तो दोस्तों सही ऑप्शन होगा आपका थर्ड। दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है वो आपको इस प्रकार से है, इस क्वेश्चन आपको दिया गया था कि ऑस्कर का संबंध जिस प्रकार से फिल्म से है तो अर्जुन पुरस्कार का संबंध उसी प्रकार से किससे हुआ। तो दोस्तों ये रीजनिंग का क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट था, ये जीके से भी रिलेटेड हो सकता है क्योंकि जीके में काफ़ी पूछे जा रहे हैं पुरस्कार। तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार का संबंध आप जानते ही होंगे खेल से होता है, तो आपका सही ऑप्शन होगा खेल। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आया है, ए सी ई अनुपात जेड एक्स वी हो तो एफ एच जेड का क्या होगा। तो एफ एच जेड के लिए आपको दिखाई जा दे रहा होगा शुरू में ही ए से जेड आया यानी ए का उल्टा क्या होगा, जेड होगा, ए का अपोजिट, और उसी प्रकार सी का अपोजिट क्या होगा आपका एक्स होगा और ई का अपोजिट आपका वी होगा। यहाँ पर देखने पर मिलता है एफ का अपोजिट क्या होगा, यू होगा, एफ का अपोजिट आपका यू होगा और एच का अपोजिट आपका एस होगा और देखते हैं जे का अपोजिट होगा आपका क्यू। तो आपका जो है सही ऑप्शन होगा फर्स्ट यू एस क्यू। तो दोस्तों यू एस क्यू होगा आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि आसमानी को हरा कहा जाए तथा हरे को लाल कहा जाए और लाल को सफ़ेद कहा जाए तो घास का रंग कैसा होता है। दोस्तों घास का रंग होता है हरा और हरे को क्या कहा जा रहा है यहाँ पर, दोस्तों घास का रंग कैसा होता है हरा, हरे को कहा जा रहा है आपका लाल, तो लाल आपके हरे को कहा जा रहा है, तो सही ऑप्शन आपका होगा सेकंड यानी कि लाल। तो दोस्तों चलिए दोस्तों देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन जो है हमें जीके के ही प्राप्त हुए हैं, किस प्रकार से आए हैं जीके और करंट के कुछ क्वेश्चन वो देख लेते हैं। और पहला जो क्वेश्चन है इस प्रकार से आया है, एसटीडी का फुल फॉर्म पूछा गया है। एसटीडी का फुल फॉर्म, आईएसडी का फुल फॉर्म, फुल फॉर्म के काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप दोस्तों सभी फुल फॉर्म के जो क्वेश्चन हैं वो ध्यान में रखकर चलें आगे जिनका पेपर होना है। तो देखते हैं एसटीडी का फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर ट्रंक डायलिंग, ये होता है एसटीडी का फुल फॉर्म। अगला क्वेश्चन, 2017 में 2017 में मिस यूनिवर्स किसे चुना गया? तो दोस्तों 2017 में मिस यूनिवर्स डेमी पीटर्स को चुना गया है। और कुछ मेरे मित्रों ने कमेंट में मानुषी छिल्लर के बारे में पूछा है, तो दोस्तों मानुषी छिल्लर जो है अगर आपने ऑप्शन लगाया है तो वो आपका गलत होगा। 2017 की मिस यूनिवर्स डेमी पीटर्स है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अकबर का वित्त मंत्री यानी कि कोष मंत्री कौन था जो अकबर के शासनकाल में उनका जो है कोषागार का कार्य संभालता था? तो दोस्तों वो थे आपके टोडरमल, टोडरमल राजा टोडरमल अकबर के वित्त मंत्री यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर थे। अगला क्वेश्चन, एक पुस्तक का नाम दिया गया है और उनके जो लेखक हैं वो पूछा गया है। पुस्तक का नाम है लिंकन इन द बार्डो। पुस्तक के लेखक आपके कौन होंगे? तो दोस्तों पुस्तक के लेखक होंगे जॉर्ज सैंडर्स। जॉर्ज सैंडर्स की पुस्तक है लिंकन इन द बार्डो। कुछ दोस्तों ने पॉल बीटे पर ऑप्शन लगाया है, वो आपका बिल्कुल गलत होगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, एड्स किस वायरस से होता है? तो एड्स होता है एचआईवी वायरस के कारण। अगला क्वेश्चन, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? तो पर, दोस्तों प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो होता है ओम, और आपके ओम का जो संकेत है वो इस प्रकार से होता है, ओम का संकेत। और अगला जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार से है कि ओम का जो संकेत है वो आपका इस प्रकार से होता है। देखिए जैसा कि साइड में बना हुआ है, तो ये होता है ओम का संकेत। शायद संकेत पर भी आपको निशान लगाना था। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त का पीएच मान पूछा गया है, रक्त का पीएच मान। तो दोस्तों पीएच मान काफ़ी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन केमिस्ट्री और फिजिक्स से आ रहे हैं यहाँ पर साइंस के पोर्शन में। तो रक्त का जो पीएच मान होता है वो होता है आपका सेवन पॉइंट फोर। तो दोस्तों कुछ क्वेश्चन और पूछे गए हैं, जैसे कि चलैया समिति का संबंध किससे होता है? तो चलैया समिति का संबंध जो है बच्चों ने अभी ऑप्शन हमें नहीं बताए थे, तो मैं आपसे कमेंट बॉक्स में आशा करूंगा आप बता दीजिए चलैया समिति का जो संबंध है किससे होता है। और एक विडाल टेस्ट के ऊपर क्वेश्चन आया था, ये नहीं बताया कि विडाल टेस्ट किस से क्या होता है या किसके कारण होता है। तो दोस्तों विडाल टेस्ट के बारे में अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन हो तो दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। आगे की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको आगे की वीडियो में दी जाएगी।